राइपूर में पूर्व मुख्यमंतरी कमलनाथ ने भारतिय राष्टि कॉंग्रेस की 85 महा अधिवेशन को संभोधित किया कमलनाथ ने कहा कि वो कॉंग्रेस पार्टी से 1972 से जुड़े हुए हैं कॉंग्रेस पार्टी ही बेरोजगारी, संस्कृती की रक्षा, सम्विधान की रक्षा जैसी चुनोतियों से लिपट सकती है और देश का विकास कर सकती है कॉंग्रेस के 85 भी अधिवेशन में पार्टी की वरिष्ट नीता इवंकार करता शामिल हुए मद्यपृदेश के पूर्ग मुफंक्री कमणापने कहा कि 1972 से देश में बहुत सुप्छ बतला है साथ युए उन्होंने कहा हम आर्टिक परस्ताब पर सुछ करने के समर्थन में खाये हैं आर्टिक परस्ताब में बहुत सारी बातें लिए हैं हमारे देश के सामने बिरुजगारी, सम्विधान की रक्षा और संस्क्रिती की रक्षा जैसी चुनोतियां हैं और ये चुनोतियां किसी मंदर या मस्जिद में जाने से समाप्त नहीं होंगी चुनोतियां तभी समापत होंगी जब हमारी सोच और जोजनाएं केवल इन पर क्रेंडित होंगी बिरुजगारी देश की सबसे बड़ी समस्या है और इसका समादान सिर्फ कॉंगर्स पार्टी कर सकती है मैं आर्थिक प्रस्ताव प्रस्तुत करने और उसके समर्थन में खड़ा हूँ आर्थिक प्रस्ताव जो है उसमें बहुत सारी चीजें लिखी हैं पर जो बुन्यादी बात है जो आर्थिक प्रस्ताव के दिल और हिर्दे की बात है वो है रोजगार ये आज मैं मानता हूं तीन सबसे बड़ी चुड़ोतिया हमारे देश के सामने है बेरोजगारी, हमारी संस्कृती की रक्षा, हमारे संविधान की रक्षा मैं तो कहता हूं कि बेरोजगारी की समस्या का समधान केबल कॉंगरेस पार्टी कर सकती है संस्क्रती सुख्षित रहेगी तो देश में बेरुजगारी नहीं रहेगी। संविधान पर बात करते हूई कमण्यात्नाप्नि आ किucktर ओक्ट़ धीम्रावं अम्रीटकर ने संवाध्य संव और यही संस्कृती आज हमारे खत्रे में हैं तो कैसे बेरोज़गारी दूर होएगी अगर हमारी संस्कृती सुरक्षित नहीं रहे वो खबरें जो आपके काम की है, वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है, हर आम और खास से चुड़े मसले, हर मसले का सटीक विश्लेश, हम करते हैं सट्यका अनवेशा, तखल नीज, आपके हक्त में, आप देख रहे हैं तखल नीज